अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं हूं मोहम्मद तलहा, आप लोग देख रहे हैं Talha's Physics Academy. न्यूमेरिकल की प्रैक्टिस करनी है यूनिट टू के, और उसकी प्रैक्टिस के लिए हम लोग आज Worked एग्जांपल सॉल्व करने वाले हैं Chapter No.2 की। टोटल इस चैप्टर के अंदर जो है वो पांच Worked एग्जाम्पल्स हैं डिफरेंट टॉपिक से रिलेटेड। तो चलिए स्टार्ट करते हैं विद Worked एग्जाम्पल 2.1। क्वेश्चन लिखा हुआ है find A dot B, vector A dot vector B मालूम करना है, यानी कि डॉट प्रोडक्ट से रिलेटेड न्यूमेरिकल है, और वेक्टर ए भी गिवन है और वेक्टर बी भी गिवन है, बस हमें ए डॉट बी मालूम करना है। ठीक है, डेटा के अंदर यही दोनों वेक्टर्स लिखेंगे। सबसे पहले हमें वेक्टर ए गिवन है, वेक्टर ए की वैल्यू है आई माइनस का टू जे प्लस का के। वेक्टर बी गिवन है थ्री आई माइनस का फोर जे माइनस का two K, and we have to find vector A dot vector B. ठीक है, और कुछ है नहीं डेटा के अंदर। अच्छा जी, अब डॉट प्रोडक्ट मालूम करने के लिए पहले लिख लेते हैं A dot B, vector A dot vector B, और राइट हैंड साइड पे दोनों वेक्टर्स लिख देते हैं आई माइनस का टू जे प्लस का के। ठीक है, और डॉट के साथ वेक्टर बी लिख लेते हैं थ्री आई माइनस का फोर जे माइनस का टू के। अब देखो ये जो क्वेश्चन है ना, हमें सिंपल मल्टीप्लाई करना है जैसे मल्टीप्लाई किया जाता है, लेकिन उसका एक शॉर्टकट भी है जो मैं आपको इसके बाद बताऊंगा। सबसे पहले आप क्या करें, सबसे पहले आप मतलब हमें करना क्या है, हमें आई को बारी बारी इन तीनों से मल्टीप्लाई करना है, ये हमारा तरीक़ाकार है। ठीक है, तो सबसे पहले जब मैं मल्टीप्लाई कराऊंगा आई को थ्री आई से, तो ये हो जाएगा I dot three आई। ठीक है, अच्छा जब मैं आई को मल्टीप्लाई कराऊंगा जे वाली वैल्यू से या आई को मल्टीप्लाई कराऊंगा के वाली वैल्यू से, तो हमें प्रॉपर्टी अप्लाई करनी पड़ेगी। प्रॉपर्टी क्या है? प्रॉपर्टी ये है कि I dot J करो, जे डॉट के करो या के डॉट I करो, ये सब बराबर आता है ज़ीरो के। और जो प्रॉपर्टी है यानी कि अपोज, जब भी डिफरेंट यूनिट वेक्टर्स मल्टीप्लाई होते हैं तो डॉट प्रोडक्ट ज़ीरो आता है, और जब भी सिमिलर यूनिट वेक्टर्स मल्टीप्लाई होते हैं यानी कि आप I dot I कर लो, जे डॉट जे कर लो या के डॉट के कर लो, तो वो सब किसके बराबर आता है, वन के। अब दरअसल जो मेथड है ना उसके अंदर हमें आई को तीनों से मल्टीप्लाई करना होता है, पर हमें पता है कि अगर आई वाली वैल्यू को जे वाली वैल्यू से मल्टीप्लाई कराएंगे तो वो तो ज़ीरो आ जाएगी, आई वाली वैल्यू को के वाली वैल्यू से मल्टीप्लाई कराएंगे तो वो भी ज़ीरो आ जाएगी। तो हम क्या करते हैं, हम सिर्फ आई वाली वैल्यू को आई वाली वैल्यू से मल्टीप्लाई कराते हैं और कुछ भी नहीं करते। ठीक है, फिर क्या है, जे वाली वैल्यू को भी वैसे तीनों से कराना है, लेकिन जे को आई से कराऊंगा ज़ीरो हो जाएगा, जे को के से कराऊंगा ज़ीरो हो जाएगा, तो हम सिर्फ जे को जे से मल्टीप्लाई कराएंगे तो हो जाएगा माइनस का टू जे माइनस का टू जे और डॉट में लिखा हुआ है माइनस का फोर जे। ठीक है, और इसी के साथ साथ यहाँ पर के लिखा हुआ है, के को सिर्फ के से करना है तो के आ जाएगा डॉट माइनस का टू के, ठीक है ना, इनका डॉट प्रोडक्ट लेना है, डॉट प्रोडक्ट सेम वैल्यूज़ का लेना है। अब सबसे पहली बात, अगर I डॉट I करते हैं तो I डॉट I तो वन आ जाएगा, I डॉट I one आएगा, यहाँ पे आंसर सीधा सीधा थ्री आ जाएगा। इसी तरीके से माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, टू फोर ज़ार एट हो जाएगा, J dot J, J dot J आपको पता है वन के बराबर होता है। फिर आप करेंगे प्लस के डॉट के, के डॉट के वन होता है, यहाँ पे गिवन है, और वन इंटू टू तो ये हो जाएगा माइनस का टू, तो जहाँ पे हमने प्लस टू लिखना है यहाँ पर आना चाहिए माइनस का टू, ठीक है, ये आ गया माइनस का टू। बेसिकली हम कैलकुलेट कर रहे हैं ए डॉट बी, तो कितना हो गया थ्री प्लस एट, ये हो गया इलेवन, इलेवन माइनस टू हो गया नाइन, तो ए डॉट बी का आंसर हमारे पास आ जाएगा बराबर नाइन के, यही हमारा आंसर है, ठीक है। तो बाकी आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है, आपने क्या करना है, आपने सिर्फ आई को आई से मल्टीप्लाई करना है। इन शॉर्ट आप क्या कर सकते हो, ये वाला स्टेप आप चाहो ना, ये वाला स्टेप आप चाहो तो छोड़ सकते हो। कैसे, सिर्फ आप क्या करो, आई के जो कोफिशिएंट है उसको आई के कोफिशिएंट से मल्टीप्लाई करो, तो वन थ्री ज़ार यहाँ पर डायरेक्ट आ जाएगा थ्री। फिर जे वाली वैल्यू को जे वाली वैल्यू से मल्टीप्लाई कराओ, माइनस माइनस प्लस और टू फोर ज़ार एट आ जाएगा, तो इस स्टेप की ज़रूरत ही नहीं है। इसी तरीके से के के साथ वन लिखा हुआ है, के के साथ माइनस टू लिखा हुआ है, one into minus two minus two आ जाएगा और के डॉट के वन होता है। तो आप इसको डायरेक्ट भी कर सकते हैं, बट एक्चुअल आपको पता होना चाहिए कि क्या स्टेप्स थे इसके बिहाइंड, ठीक है जी। Question number two, example work work example है two point two. A turtle starts at the origin, एक टर्टल है, एक कछुआ है, ओरिजिन से स्टार्ट हो रहा है मूव करना, विद अ स्पीड ऑफ, जो स्पीड है वो उसकी कांस्टेंट स्पीड है, जिसको डेटा के अंदर ही we not से शो किया हुआ है क्वेश्चन में, तो हम भी लिखेंगे, ये आ गई टेन मीटर्स पर सेकेंड, ठीक है, in the direction of twenty five degrees. और वो जो मूव कर रहा है वो मूव कर रहा है, डायरेक्शन कह लो एंगल कह लो, जिसे हम थीटा से शो करते हैं, वो है ट्वेंटी फाइव डिग्रीज के बराबर, ठीक है, टू द हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल के साथ ये एंगल बन रहा है। अब सबसे पहली बात, find the coordinates of turtle, turtle के कोऑर्डिनेट्स मालूम करने हैं, टाइम टाइम है टेन सेकेंड्स, ठीक है, टेन सेकेंड का हमारे पास टाइम है और हमें कोऑर्डिनेट्स मालूम करने हैं। कोऑर्डिनेट्स का मतलब एक्स में कितना फासला तय किया हुआ होगा और वाई में कितना फासला तय किया हुआ होगा। और बी पार्ट में मालूम करना है how far did the turtle walk in ten second, और टोटल डिस्टेंस उसने कितना कवर किया होगा, जिसे हम पोजीशन वेक्टर आर से शो करते हैं, तो ये भी हमें मालूम करना है कि कितना दस सेकेंड के बाद उसका पोजीशन होगा। अब देखो, अगर मैं आपको ग्राफ के ज़रिए इस बात को समझाऊं ये आ गया हमारे पास ओरिजिन, ठीक है, और 25 डिग्रीज पे टर्टल जो है वो मूव कर रहा है। फॉर एग्जांपल यहाँ से यहाँ तक जा रहा है, एंगल कितना है, एंगल है 25, और जो टर्टल है वो इधर आ गया कहीं पे, ठीक है, टर्टल इधर कहीं पर आ गया, और पहले टर्टल कहाँ पे था, पहले टर्टल यहाँ पे कहीं पे था, तो वो यहाँ से यहाँ चला गया। ये जो डिस्टेंस इसने कवर करा ये आर के बराबर है। और जो कोऑर्डिनेट्स है वो कैसे बनते हैं, कोऑर्डिनेट्स बनते हैं कि यहाँ से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं एक्स एक्सिस की तरफ और उसको मिला देते हैं टेल से, तो हमें दो कोऑर्डिनेट्स मिल जाएंगे। एक ये कोऑर्डिनेट होगा जो इधर से लेके इधर तक का है, ये एक्स कोऑर्डिनेट होता है, और ये वाला जो है वो वाई कोऑर्डिनेट होता है। तो एक्स और वाई तो मालूम करना है, साथ साथ आर भी मालूम करना है, ठीक है जी। अब एक्स कंपोनेंट के लिए, या ऐसा कह लो कि थीटा के सामने वाली साइड के लिए, फॉर एक्स कंपोनेंट हम लोग इस्तेमाल करते हैं कॉस थीटा को, ठीक है। तो कॉस थीटा को इस्तेमाल करेंगे तो इसका मतलब एक्स बराबर आएगा, एक्स की वैल्यू निकालनी है आपने, और वो भी किसकी, वेलोसिटी पहले कैलकुलेट करनी पड़ेगी। तो अगर आप वेलोसिटी का एक्स कंपोनेंट मालूम करना चाहते हैं तो we not को आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा कॉस थीटा से, ठीक है। एक्स के लिए कॉस थीटा इस्तेमाल करते हैं, वाई के लिए साइन थीटा इस्तेमाल करते हैं। तो एक्स कंपोनेंट निकालने के लिए पहले मैंने we x calculate करना है। We x के लिए we not कितना है, we not है टेन, और इसका मतलब पूरा क्वेश्चन हम लोग जो है ना सेंटीमीटर में ही सॉल्व कर लेंगे, ठीक है ना। ये पूरा का पूरा क्वेश्चन सेंटीमीटर में सॉल्व होगा। और कॉस ट्वेंटी फाइव लिखते हैं, कॉस ट्वेंटी फाइव। तो अभी जो आंसर आएगा वो वेलोसिटी के एक्स कंपोनेंट का आएगा, ten multiply by cos twenty five, nine point zero six क्या सेंटीमीटर्स पर सेकेंड के बराबर, ठीक है ना। ये आ गई आ, उसकी स्पीड आ गई है, एक्स कंपोनेंट आ गया उसकी स्पीड का। अब हमें एक्स कंपोनेंट स्पीड का नहीं चाहिए, बल्कि हमें तो डिस्टेंस चाहिए एक्स का। तो वेलोसिटी से डिस्टेंस निकालने का फॉर्मूला हमें पता है, एस बराबर होता है वी टी के, बट क्योंकि हम एक्स कंपोनेंट मालूम करना चाह रहे हैं तो वेलोसिटी का भी एक्स कंपोनेंट लिखना पड़ेगा और जस्ट उसको मल्टीप्लाई कराएंगे टाइम से। तो वेलोसिटी का एक्स कंपोनेंट आया है 9.06 और इसको मल्टीप्लाई करा देंगे हम टाइम से, तो ये आ जाएगा मल्टीप्लाई बाय टेन। सो एक्स का आंसर बराबर आ गया हमारे पास 90.6 सेंटीमीटर्स के, ठीक है। ये हमारे पास एक्स कंपोनेंट का आंसर आ गया 90.6 सेंटीमीटर। अब जिस तरीके से हम लोगों ने एक्स कंपोनेंट को सॉल्व करा, अब हम वाई कंपोनेंट को भी सॉल्व करेंगे फॉर वाई कंपोनेंट। और डिस्टेंस निकालने से पहले हमें वाई कंपोनेंट की वेलोसिटी निकालनी पड़ेगी। तो वाई कंपोनेंट के लिए वी वाई के लिए साइन थीटा इस्तेमाल होता है, तो वो हो जाएगा V naught multiply by sine theta. X के लिए we not cos theta और वाई के लिए आ गया we not sine theta. तो we not कितना है, we not बराबर है हमारे पास टेन और sine twenty five, ten multiply by sine twenty five निकालना पड़ेगा। तो टेन इंटू साइन ट्वेंटी फाइव, ये आ गया हमारे पास four point two two centimetres per second के, क्योंकि आपको पता है ये स्पीड आई है तो सेंटीमीटर में सॉल्व कर रहे हैं, सेंटीमीटर पर सेकेंड आएगा। नाउ डिस्टेंस एस बराबर होता है वी टी के, वेलोसिटी से टाइम निकालने का ये फॉर्मूला है। अब क्योंकि वाई एक्सिस का कंपोनेंट चाहिए, डिस्प्लेसमेंट वाई एक्सिस की चाहिए, तो ये हो जाएगा V naught Y multiply by T, जो हमने वी वाई बोला है उसको मल्टीप्लाई कराना है टी से। तो वी वाई की वैल्यू फोर पॉइंट टू टू और दस सेकेंड लगे तो आंसर आ जाएगा हमारे पास फोर्टी टू पॉइंट टू और सेंटीमीटर्स में। ठीक है, तो ये भी आ गया सेंटीमीटर में, ये भी आ गया सेंटीमीटर में। अब अगर आप देखें इसका लास्ट पार्ट जो था उसमें कह रहे थे टर्टल ने कितना डिस्टेंस कवर करा, एक्चुअल डिस्टेंस जो होगा, तो बी पार्ट में हमें आर की वैल्यू मालूम करनी है। अब अगर आपने फिगर को नोट कराओ तो हम आर इसको कह रहे थे, ठीक है, ये एक्स था और ये वाई था, ये वाई आ गया, ये एक्स आ गया। राइट एंगल ट्राइंगल नज़र आ रहा है, हमें परपेंडिकुलर पता है, बेस पता है और हाइपोटेन्यूज मालूम करना है, तो हम सीधा सीधा पाइथागोरस थ्योरम इस्तेमाल कर लेंगे यहाँ पे। अकॉर्डिंग टू पाइथागोरस थ्योरम, इस थ्योरम के मुताबिक जो हाइपोटेन्यूज होता है वो बराबर होता है perpendicular square plus base square के। तो हाइपोटेन्यूज आर के बराबर है, परपेंडिकुलर थीटा के सामने वाली साइड वाई का स्क्वायर प्लस एक्स का स्क्वायर करना है, यानी कि इन सब का स्क्वायर करके ऐड करके रूट लेना है। किसका? नाइन्टी पॉइंट सिक्स का स्क्वायर प्लस फोर्टी टू पॉइंट टू का स्क्वायर, स्क्वायर करके ऐड करके रूट लेंगे, जो आंसर आएगा वो आएगा सेंटीमीटर्स में। ठीक है, इसको कर लेते हैं। तो ये हो गया सबसे पहले अंडर रूट नाइन्टी पॉइंट सिक्स का स्क्वायर प्लस फोर्टी टू पॉइंट टू का स्क्वायर। ठीक है, ये आंसर हमारे पास बराबर आ गया नाइन्टी नाइन पॉइंट नाइन सेंटीमीटर्स के, जिसको हम राउंड ऑफ कर सकते हैं, और ये आंसर अप्रॉक्सीमेटली बराबर आ सकता है हंड्रेड सेंटीमीटर के बराबर। ठीक है जी, ये हो गए दोनों पार्ट इसके। Question number two point three, a car with an initial speed, एक कार है उसकी इनिशियल स्पीड गिवन है, साथ साथ डेटा बनाते हैं। सबसे पहले कार की इनिशियल स्पीड गिवन है, वी आई से जाहिर करते हैं, वो है वन मीटर्स पर सेकेंड, और वो मोशन में थी, हरकत में थी दस मिनट के लिए, तो जो टाइम है वो लगा दस मिनट, और हाथ के हाथ इसको सेकंड्स में कन्वर्ट कर लो, मल्टीप्लाई बाय सिक्सटी करेंगे तो सिक्स हंड्रेड सेकेंड्स आ जाएगा। दस मिनट के अंदर सात छः सौ सेकेंड्स होते हैं। And then it come to a stop, फिर वो एक स्टॉप पर पहुंचती है।
The velocity right before it stop was 5 metre per second. जैसे ही वो गाड़ी रुक, रुकने से पहले, बिल्कुल पहले जो स्पीड होती है वो होती है बराबर 5 मीटर पर सेकेंड के। जो फाइनल स्पीड है बिल्कुल स्टॉप तक पहुंचने से पहले वो है 5 metres per second. What was the constant acceleration of the car? कितना एक्सेलरेशन था इस कार का वो हमें मालूम करना है। एक्सेलरेशन को ए से शो करते हैं। अब डेटा जो हमें बता रहा है उसके मुताबिक एक्सेलरेशन चाहिए। एक्सेलरेशन के लिए हमारे पास इक्वेशंस ऑफ मोशन है। अब आपको ये देखना पड़ेगा कि कौन सी इक्वेशन ऑफ मोशन यहाँ पर अप्लाई हो सकती है। इनिशियल वेलोसिटी है, फाइनल वेलोसिटी है, टाइम है और एक्सेलरेशन है। तो यहाँ पर first equation of motion apply होती हुई नज़र आ रही है। वी एफ बराबर होता है वी आई प्लस ए टी। और अगर आप इक्वेशन ऑफ मोशन से नहीं करते तो आप डायरेक्ट एक्सेलरेशन के फार्मूले से भी कर सकते हैं। एक्सेलरेशन का फार्मूला होता है change in velocity divide by time, और फिर वही बराबर आएगा V F minus V I upon T. तो बेसिकली एक ही जैसा है, दोनों से सॉल्व करोगे आंसर इक्वल आएगा। पर इक्वेशन ऑफ मोशन की प्रैक्टिस करना ज़रूरी है। ज़्यादा बेहतर यह है कि आप इक्वेशन ऑफ मोशन अप्लाई करें। तो ए की वैल्यू अगर अरेंज करेंगे, वी आई इधर जाके माइनस हो जाएगा, V F minus V I हो जाएगा, और टी ए के साथ मल्टीप्लाई हो रहा था इस तरफ आकर हो जाएगा डिवाइड। तो V F minus V I five minus one और टाइम लगा है हमारे पास सिक्स हंड्रेड सेकेंड्स के बराबर। ठीक है जी, तो फाइव माइनस वन ये हो गया फोर डिवाइड बाय सिक्स हंड्रेड। अब इसकी वैल्यू अगर हम पुट करते हैं four divide by six hundred, it is equal to zero point zero zero six six metre per second square. Acceleration का यूनिट होता है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। ठीक है, तो ये आसान सी एग्जाम्पल थी एक। 3.4 पर आते हैं। अ साइकिल, एक साइकिल है वो कवर कर रही है दो किलोमीटर आठ मिनट में। डेटा बनाते हैं। कितना डिस्टेंस कवर हो रहा है? डिस्टेंस कवर हो रहा है दो किलोमीटर का। एस से शो करेंगे टू किलोमीटर्स, किलो मीन्स थाउजेंड होता है, तो ये हो जाएगा टू थाउजेंड मीटर्स। किलो का मतलब थाउजेंड, दो किलोमीटर का मतलब हो गया दो हज़ार मीटर। कितनी देर में? टाइम दिया हुआ है एट मिनट, आठ मिनट। हर मिनट में होते हैं साठ सेकेंड, एट को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा सिक्सटी से, ये हो जाएगा six eighty seconds. Now and the initial velocity of the cycle was one metre per second. जो इनिशियल स्पीड है वी आई ये बराबर है वन मीटर पर सेकेंड के। Find the acceleration, again हमें मालूम करनी है एक्सेलरेशन, लेकिन इस मरतबा अगर आप नोट करें तो डेटा जो है वो मुख्तलिफ है, फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन से तो नहीं हो पाएगा। यही मैं चाह रहा था कि आप इक्वेशन ऑफ मोशन से सॉल्व करने की कोशिश किया करो। अब डिस्टेंस है, टाइम है और वी आई है। डिस्टेंस, टाइम, वी आई, तो इसका मतलब यहाँ पर अप्लाई होती हुई नज़र आ रही है second equation of motion. S is equal to V I T plus one upon two A T का स्क्वायर। ठीक है, इससे हमें सॉल्व करना पड़ेगा। एस है टू थाउजेंड, वी आई है वन, टाइम लगा four eighty seconds plus one upon two, acceleration मालूम करना है और टाइम लगा फोर एट्टी का स्क्वायर। ठीक है, अब सबसे पहली बात फोर एट्टी मल्टीप्लाई बाय वन कर लो आप, फोर एट्टी मल्टीप्लाई वन फोर एट्टी हो गया, ये हो गया two thousand is equal to four eighty और ये कितना है फोर एट्टी का स्क्वायर, फोर एट्टी का स्क्वायर ये हमारे पास आ जाएगा plus zero point five, one upon two zero point five के बराबर होता है, एक्सेलरेशन अपनी जगह पर है और मल्टीप्लाई में ये वैल्यू आ गई two three zero four hundred, इसका स्क्वायर आ गया। ठीक है जी, अब क्या है, इन दोनों को पहले मल्टीप्लाई कर लो, ये हो गया two thousand four eighty plus का इस तरफ हो गया माइनस फोर एट्टी हो जाएगा और ये जो पूरी वैल्यू है ये मल्टीप्लाई हो जाएगी पॉइंट फाइव से, ये आ गया one one five two double zero A के बराबर। ठीक है, टू थाउजेंड माइनस का फोर एट्टी, ये आ गया वन फाइव टू ज़ीरो और यहाँ पे लिखा है one one five two double zero A, A की वैल्यू मालूम करनी है, इसको मल्टीप्लाई से डिवाइड में लेकर आओ, one five two zero divide by one one five two hundred, so one five two zero divide by one one five two double zero, it is equal to zero point zero one three one nine metre per second square. ये होगी एक्सेलरेशन इस साइकिल की। ठीक है जी, लास्ट Worked Example 2.5, डेटा बनाते हैं, पढ़ते भी जाएंगे, डेटा भी बनाते जाएंगे। A body is projected, projected इससे आप समझ जाइए प्रोजेक्टाइल मोशन की बात हो रही है। A body is projected, initial velocity है उसकी, वेलोसिटी जो है वो है twenty metres per second at the angle of, angle दिया हुआ है थीटा फिफ्टी डिग्रीज के बराबर to the horizontal plane. Find the time of flight of the projectile. Time of flight को हम कैपिटल टी से शो करते हैं, अगर आपको डेरिवेशन याद है तो time of flight capital T से शो करेंगे, जो कि हमें मालूम करनी है। डायरेक्ट फार्मूला अप्लाई करना है आपने टाइम ऑफ फ्लाइट का। The time of flight is given by, अच्छा मैंने डेरिवेशन में टी प्राइम का नाम दिया था तो आप भी टी प्राइम कर लो, टी प्राइम आएगा तो ये होगा two V naught sine theta over g. देखो अगर यहाँ पे टी लिखोगे तो इधर टी लिख देना, लेकिन मैं टी प्राइम पे क्यों जोर दे रहा हूँ, क्योंकि मैंने जब ये ड्राइव करवाया था, जो लेक्चर अपलोड करा था, अगर आपने उससे तैयारी करी है तो आपके जहन में टी प्राइम होगा, इस वजह से बेहतर ये है कि टी प्राइम ही लिख लेते हैं। तो टी प्राइम का आंसर बराबर आएगा two times of V naught, V naught है ट्वेंटी इंटू साइन मालूम करना है फिफ्टी का, और वैल्यू ऑफ जी आपको पता है बराबर होती है नाइन पॉइंट एट के। तो सारी वैल्यूज पुट करनी है कैलकुलेटर के अंदर, two into twenty into sine मालूम करना है आपको फिफ्टी का, और देन फिर डिवाइड करा देते हैं इसको नाइन पॉइंट एट से। टाइम ऑफ फ्लाइट आ गया थ्री पॉइंट वन टू सेकेंड्स के, यानी टोटल जो वक्त लगेगा इस प्रोजेक्टाइल को इन स्टेट ऑफ मोशन वो होगा बराबर थ्री पॉइंट वन टू सेकेंड्स के। ठीक है जी, ये हो गई हमारी पांच एग्जाम्पल चैप्टर नंबर टू की। आई होप समझ में आ गई होंगी, और नहीं समझ में आई कुछ सवाल है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, मैं ज़रूर रिप्लाई करूँगा। That's all for this video. अल्लाह हाफिज़।